नमस्कार दोस्तों, Garden gyan चैनल में आप सभी का स्वागत करता हूँ। इस साल दोस्तों बारिश तीन चार बार हुआ और बहुत परेशान कर रहा है बारिश। और देखिए अभी छत के ऊपर कितना पानी जमा है। और अभी देखिए मैं ऑर्नामेंटल प्लांट सभी को निकाल लिया हूँ क्योंकि इनको कुछ कुछ ब्राइट लाइट चाहिए। ये सब इंडोर थे दोस्तों। और अभी इनको बाहर निकाला हूँ क्योंकि ऊपर बादल है और क्लाउडी डे में ये सब बहुत अच्छा करते हैं और थोड़ा थोड़ा बाहर भी निकालना चाहिए दोस्तों इनको। और देखिए गुलदाउदी सब दोस्तों फूल लगा हुआ था, ये सब ख़राब हो गए हैं और बहुत सारा डालिया भी बर्बाद हो गए हैं, वो भी दिखा रहा हूँ मैं आपको। ये देखिए दोस्तों डालिया का हाल देखिए, बहुत बुरा तो नहीं बोलूँगा लेकिन फिर भी देखिए सब इसका ब्रांच झुक गया है नीचे और बड़े से जगह में मैं इसे लगाया था इसलिए इसको छुपा नहीं पाया। और ग्राउंड पे जो लोग लगाए हैं बहुत लोगों का अभी डालिया का पौधा टूट गया है क्योंकि रात में बहुत ज़ोर बारिश हुआ। और ये देखिए हवा तेज़ नहीं था इसलिए ब्रांच सब नहीं टूटा है। अगर हम छड़ी के सपोर्ट से इसको बांध देंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों। और अभी धूप भी निकलने लगा है तो ये सब ठीक हो जाएंगे। यहाँ पे देखिए मैं दो डालिया को छुपा लिया हूँ और साइज में देखिए कितना बड़ा आए थे और बारिश में थोड़ा भीग गए हैं, लेकिन देखिए फूल का साइज दोस्तों ग्यारह इंच के प्लस है। और ये केन्या वैरायटी सब रहते हैं, देखिए बहुत बड़ा रहते हैं साइज में। और इनको अगर बारिश लगता है या फिर तेज़ हवा लगता है तो ये टूटने का ख़तरा रहता है क्योंकि फ्लावर बहुत हैवी रहता है। और यहाँ पे एक येलो है, देखिए येलो भी बहुत बढ़िया है और इसका साइज दस इंच के करीब है। और ये दोस्तों आगे और छः सात दिन चलेंगे तो इन दोनों को मैं छुपा लिया हूँ। और देखिए गमले में लगाने का फ़ायदा यही होता है, डालिया को आप छुपा सकते हो और ग्राउंड में लगाने पर बहुत मुश्किल रहता है दोस्तों क्योंकि ये आप छुपा नहीं सकते हो बारिश में और ये टूटने का ख़तरा रहता है इसका। पे देखिए मैरीगोल्ड का फॉरेस्ट फायर, स्ट्रॉबेरी रेड भी बोल रहे हैं इसको, और इससे कुछ फ़र्क नहीं पड़ा है क्योंकि देखिए प्लांट का हाइट बहुत छोटा है और फूल भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, इनका जैसे बड़ा रहता है वैसा नहीं है। तो ये दोस्तों समर तक कंटिन्यू करेगा। और यहाँ पे देखिए और एक जगह भी मैं इसको लगा लिया हूँ और सीड से ये बन रहा है तो बहुत सारा प्लांट मैं बना रहा हूँ। पहले जब आ रहा है ये प्योर रेड में आ रहा है देखिए फूल, और बाद में थोड़ा फेड होके आ रहा है दोस्तों, लेकिन फूल ज़बरदस्त है। और एक साथ अगर आप बहुत सारा लगाते हो तो देखिए गमले में आपका पचास सौ फूल आता है तो बहुत प्यारा दिखता है। और फूल भी लॉन्ग लास्टिंग वाला दोस्तों बीस पच्चीस दिन रहेगा ये आगे। और एक के बाद एक यहाँ से बर्ड सब आ रहे हैं तो वो आगे करेंगे, ऐसे दोस्तों चलता रहेगा ये दो महीना। बारिश आने पर अक्सर देखा जाता है आपका गुलाब में ये ब्लैक स्पॉट सब आता है दोस्तों। ऐसा अगर आए तो आप सिस्टमिक फंजीसाइड जो है उसे आप स्प्रे कीजिएगा और जो पत्तों में स्पॉट आया है उसको आप तोड़ दीजिएगा।
स्पॉट वाला पत्ता, डिजीज वाला पत्ता रखना नहीं है क्योंकि ये सारे प्लांट में फैल जाता है। और ये देखिए सोलर सोलर प्योर येलो में रहता है दोस्तों, डच वैरायटी का गुलाब है। और सब गुलाब में अभी फंजीसाइड का स्प्रे करना पड़ेगा क्योंकि बारिश होने के बाद दोस्तों इसमें डिजीज आता है। कभी कभी क्या होता है दोस्तों, ड्रेनेज होल में गैप नहीं रहता है, पानी ठहर जाता है आपका गमले में, तो ऐसे भी गुलाब के लिए नुकसानदायक रहता है। तो ऐसे में आपको ड्रेनेज होल को अच्छे से रखना है और जैसे पानी निकल जाए वैसा आपको करना है। नीचे से आप एक छड़ी के मदद से पानी निकाल सकते हैं या फिर पूरा पौधा को आपको भी निकालना पड़ सकता है दोस्तों। अगर पानी आपका ठहरेगा तो गुलाब अच्छा नहीं होता है। तो ये था कुछ जानकारियाँ बारिश के बाद, और आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। फिर मिलते हैं और एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। नमस्कार।